नमस्कार आप सबी का नॉलिज पॉइंट में बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, बिहार पुलिस, दरों का समेत SSC जैसे अने प्रतियोगी परिक्षाव में काम आएंगे ये सवाल इतिहास, बिहार श और इसका सही जवाब है A. सीवान सवाल नमबर दो, बिहार में शिल्प कला के छेतर में दिया जाने वाला पुरसकार कौन सा है? A. आनद मुखरजी पुरसकार B. नंदलाल बोस पुरसकार C. पन्ना पतेल पुरसकार D. उपेंदर महारती पुरसकार और इसका सही जवाब है D. उपेंदर महारती पुरसकार सवाल नमबर तीन, बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? A. पर्ण पाती, B. सदा बहार, C. कोन, D. इनमें से कोई नहीं और सवाब है A. पर्ण पाती सवाल नमबर चार, सबसे पुराना वेद पुरसा है A. यजुरुवेद, B. रिगवेद, C. सामवेद, D. अथरवेद और इसका सही जवाब है B. रिगवेद सवाल नमबर पाँच, मिनाक्षी मंदिर कहा इस्थित है? A. मदुरै में, B. तंज्यावुर में, C. श्रीरंगम में, D. महाबलिपूरम में और इसका सही जवाब है A. मदुरै में सवाल नमबर चे, फॉरवर्ट ब्लॉग की स्थापना किसने की? A. सुभाष चंद्र बोस, B. राजेंद्र प्रसाद, C. भगतसी, D. अमबेदकर और इसका सही जवाब है A. सुभाष चंद्र बोस सवाल नमबर साथ, पृत्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? A. नील हरित शैवाल, B. कबक, C. अमीबा, D. यूकलिना और इसका सही जवाब है A. नील हरित शैवाल, सवाल नमबर आठ, सबसे बरा इस्तन पाई कौन सा है? A. वेल मचली, B. अफरी की हाथी, C. दरियाए घोडा, D. दुरुविय भालू और इसका सही जवाब है A. वेल मचली, सवाल नमबर नौ, किस राजसरकार द्वारा कौशलिया मातरतो योजना को लाँज किया गया है? A. उतरपदेश, B. चछतिसगड, C. ओडिशा, D. राजस्थान और इसका सही जवाब है B. चतिसगड, सवाल नमबर दस, भारतिय रेलवे द्वारा विश्व की पहली हॉस्पिटल ट्रेन का उद्गाटन किया गया, जिसे नाम दिया गया है A. सेवा एक्सप्रेस, B. सुरक्षा एक्सप्रेस, C. लाइफलाइन एक्सप्रेस, D. जनता एक्सप्रेस और इसका सही जवाब है C. लाइफलाइन एक्सप्रेस सवाल नमबर ग्यारा, हवाई जहाच प्राया किस भाग में उरते हैं? और इसका सही जवाब है पिछले सेट में हमारे जिंदरशकों ने सबसे ज़्यादा सही जवाब दिये है उनके नाम है आप सभी का बहुत बहुत दिनवाद हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के जवाब दे सके हैं आप हमें कमेंट में लिख कर जुरूर बताएं सबसे रहता सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिस करेंगे तो आज की इस वीडियो में इतना ही तब तक के लिए नमस्कार